आर सोनी नियूस खबर आपको लोग चिंतित हो रहे हैं और सवाल उठा रहे हैं दिली सरकार और विंद के जीवाल के उपर नाम बताए हैं कि आप यहां पर पानी की बॉटल लेकर खड़े हैं क्या पीने की पानी की बहुत समस्या यहां पर यहां मुख्यमंत्री के जिर्वाल जी तो यहां का दौरा करके गहते हैं कि यहां पानी की समस्या को साथ दिनों के अंदर खटम कर देंगे आजा हुए तो यह कमारा बाप जे कबाया आई हो आपका नाम वो जुमला जी मुखमत्री ने वादा किया था वो बुरा हूँ आप लोगे था पानी आ रहा है किस नहीं हो रहा है कितने दिन के लिए उन्होंने बोला एक हपता एक हपते हो गए हाँ हो गया वह तो अभी त पढ़िए पढ़िए सुबे से क्या करा है कहां जा मैं कि माजाते हैं तो माट लेन लगानी पड़ती है एक बोतल भी नहीं देते लिए पका पानी की आप नाम इना मिनाक्षी है क्या कहेंगे जो मुखमतिन ने वादा किया था वो पूरा हुआ यहां पर पानी नहीं आया और हम लोगों ने यह खुद अपने पैसों से यह टंकी ठीक कराई थी यहां पर कुछ भी नहीं होता होता अब यह तो आगे-आगे हो जाता है तो वह आगे लोग तो गाते रहते हैं हमारे पानी आ रहा लेकिन हम लोगों को नहीं मिलता और अभी यहां पर पीने का पानी भी हम लोग खरीद के पीते हैं एक बोतल 20 रुपे कि वहता रोज के रोज 20 रुपे का सब़ाइब एक बीस लिटर में तो कोई गुजारा है नहीं एक से गुजारा भी नहीं होता हमारी दो तीन दिन बहुत ले लग जाती है दिन भर की वह यहां पर बहुत परेशानी है पानी कि आप देख भी सकते हो कि हापर किते नंबर लगे वह हमें पानी नहीं मिलेगा और हमारे बस कि हां की ओरतों से लड़ना है कितने घंटे पानी आता मोटर से आता है क्या करें मेरे पास आये थे कुछ लो तीन समस्या लेके आये थे एक तो बोले जी पानी नहीं आता सही बाद है पानी नहीं आता पानी की समस्या है दूसरा बोले जी सीवर की समस्या है शोचाले की समस्या है सीवर की समस्या है नालियों की समस्या है और तीस तूटी पड़ी हैं गलत तो नहीं गह रहा यह तीन सबसे बड़ी समस्या है आज इनका तीनों का समधान लेके आया हूं मैं उसका भी बताता हूं एक तो पानी की पाइपलाइन डल गई यहां पर उसमें एक अफ़ते में पानी आजाएगा गंगा पानी आजाएगा एक अफ़ते के अंदर दूसरा सीवर का जहां तक है पंदरा दिन में मैं सारे इंजीनियर साथ आया मेरे पंदरा दिन के अंदर आपकी सीवर की पाइपलाइन डलनी चालू हो जाएगी तो आपका जो नाली का पानी है वो सीवर के अंदर जाया करेगा नाली की समस्या तोल हो जाएगी और तीसरा जैसे जैसे सीवर डलता जाएगा वैसे वैसे गली बनाते जाएंगे ताकि जब बारिशे आएं तब गली कच्ची नी होनी जिए टूटी हुई नी होनी जिए जितना बारिशों तक हो जाएगा उतना ठीक है बाकी सीवर डालने का काम बारिशों के बाद चालू र आप लोगों ने हमेशा सहयोग दिया है, इस बार भी चुनाव में जम के सहयोग दीजिएगा.